अब खबर मुंबई से है, जहां बीती रात एयरपोर्ट पर लैंडिंग के दौरान Air India के विमान का टायर फट गया और आग लग गई। एक यात्री ने ही इस हादसे का वीडियो बनाया, जिसमें विमान से निकलकर भागते हुए यात्री साफ दिखाई दे रहे हैं।
तस्वीरें बता रही हैं कि उस वक्त विमान में मौजूद लोगों पर क्या गुजरी होगी जब लैंडिंग के दौरान विमान का पहिया फट गया और उसमें आग लग गई। Mumbai airport, रात दस बजकर पैंतालीस मिनट पर Nagpur से मुंबई आ रहा Air India का विमान धरती को छूते ही जबरदस्त झटके के साथ हिल उठा। लैंडिंग के वक्त यात्री सीट बेल्ट बांधे होते हैं, इसके बावजूद इस खौफनाक झटके में कई यात्री घायल भी हो गए। जमीन को छूते ही फटा विमान का टायर, आग लगने से विमान यात्रियों में हड़कंप। विमान में एक सौ अड़सठ यात्री सवार थे, जिनमें कई बुजुर्ग और महिलाएं भी थी। सबसे बड़ी चुनौती इन्हें सुरक्षित बाहर निकालने की थी। यात्रियों की शिकायत है कि विमान में लगी आग को बुझाने के लिए दमकल की टीम तो जल्द ही पहुंच गई, लेकिन जिन लोगों को चोट आई थी उनके प्रथम उपचार के लिए मेडिकल टीम देर से पहुंची।
ये काफ़ी बड़ा हादसा हो सकता था। आ, पीछे का जो टायर था, जो साइड का, वो फायर लग गया था उसको लैंड होने के बाद। जैसे ही लैंड हुआ टायर बर्स्ट होके फायर हुआ और मैं वो सीट के ऊपर ही विंडो के पास बैठा था। आ, थोड़ी देर में फायर एकदम विंडो तक आ गया और एयरक्राफ्ट पे पूरा धुआं और भर गया था, लॉट ऑफ सफोकेशन और पैनिक हो गया था।
इमरजेंसी इवैक्यूएट किया गया था स्लाइड करके, तो बुजुर्ग लोग थे, कुछ बच्चे थे, तो उनका इंजरी हुआ था। फिर आ, वो मेडिकल टीम भी बहुत लेट से आया, ट्रीटमेंट भी उनका लेट में हुआ था।
राहत की बात रही कि इस हादसे में किसी यात्री को गंभीर चोट नहीं आई, लेकिन सुरक्षा के लिहाज से Air India विमान का यह हादसा बेहद गंभीर है। क्या विमान उड़ाने के बुनियादी नियमों को लेकर Air India सतर्क नहीं है? सवाल ये भी है कि हादसा Mumbai airport पर हुआ, जहां के लिए सख्त सुरक्षा और बेहतर सुविधा के दावे किए जाते हैं। विक्रांत चौहान, मुंबई, aajtak.
और अब अगली खबर का रुख करेंगे। देहरादून में घोड़े पर विधायक की बेरहमी की तस्वीरें सामने आई हैं। विधानसभा घेराव के कार्यक्रम में घुड़सवार पुलिस के रोकने पर बीजेपी विधायक गणेश जोशी इतना भड़क गए कि घोड़े पर लाठियों से हमला।
पैसे वाले बाबू मेरा बजट बना दो, पैसे वाले बाबू मेरा बजट बना दो, बजट बना दो, बजट बना दो।
ओ पैसे वाले मेरा बजट तू बना दे, थोड़ी सेविंग तू करा।